हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने के लिए लाई हूँ वो है Mixed Hakka chowmein. चाउमीन खाना सभी को पसंद होता है, तो आइए चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई बैठाई है, कढ़ाई गर्म हो चुकी है। इसमें मैंने करीबन चार से पाँच टेबल स्पून रिफाइंड तेल डाला है। रिफाइंड तेल गर्म होने के बाद इसमें मैंने बॉईल किए हुए चिकन के पीसेस डाले हैं। ये चिकन मैंने पहले से ही बॉईल करके रखे हुए थे और अब मैंने इसे फ्राई कर लिया है। चिकन निकालने के बाद इसी में मैंने दो फेंटे हुए अंडे को डाला है। अंडा आप जब डालें या जब आप फेंटें तो इसमें थोड़ा थोड़ी सी नमक मिला लें। और ये अंडा भी हमारा फ्राई हो चुका है। और अंडा निकालने के बाद मैंने इसी तेल में थोड़े से प्रॉन्स को भी फ्राई कर लिया है। और इस प्रॉन में भी थोड़ा सा नमक डाल लें। ये हमारा प्रॉन भी बहुत अच्छे से हो चुका है फ्राई और अब निकाल लेते हैं। और उसी तेल में मैंने ऐड किया है थोड़े से चॉप्ड गार्लिक और दो से तीन बड़े कटे हुए प्याज। प्याज को छोटा-छोटा ना काटें फ्रेंड्स और इसे ब्राउन करके ना भूनें, इन्हें हमें वाइट ही रखना है। जस्ट प्याज और लहसुन थोड़ा सा नरम हो जाए उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ा सा मुट्ठी भर गाजर, जो कि मैंने चॉप्ड करके रखे हुए थे, और साथ ही में डाल दिया है मुट्ठी भर हरे बीन्स। आप इन्हें काटने के लिए एक चॉपर की भी हेल्प ले सकती हैं। ये चॉपर की हेल्प से ये बहुत अच्छी तरह से कट जाते हैं, बहुत ही बारीक कटते हैं। साथ ही में मैंने डाल दिया है इसमें बंद गोभी। उसके साथ ही मैंने ऐड किया है पहले से बॉइल्ड किए हुए नूडल्स। नूडल्स को जब आप बॉयल करें तो उसमें दो चम्मच तेल डाल दें, इससे नूडल्स आपके चपकें चिपकेंगे नहीं। और साथ ही में मैंने ऐड किया है सारे अपने नॉनवेज, थोड़े से नमक, एक चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स, और इसे अच्छे से मिक्स करना है। साथ ही में मैंने ऐड किया है चार से पाँच टेबल स्पून विनेगर और हाफ कप चिकन स्टॉक। जब मैंने चिकन को बॉयल किया था तो उस, उसके पानी को मैंने फेंका नहीं था, उसे एक कप में निकाल कर रख दिया था। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी चाउमीन बिल्कुल ही बनकर रेडी है। आप इसे ज़रूर बनाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में कहती हूँ, आप जब तक बनाएंगे नहीं आपको इसका टेस्ट पता नहीं चलेगा। ऐसे ही quick easy and tasty recipe के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.